Hello everyone, I am Kajal Dhami and welcome to my channel Pupil Teacher. I hope आप सभी ठीक होंगे। मेरे इस चैनल के माध्यम से मैं आप लोगों की CTET 2020 और अदर टैट एग्ज़ाम के प्रिपरेशन में आप लोगों को हेल्प करूंगी। अगर आप CTET 2020 और अदर टैट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अब मैं आपसे डायरेक्ट वीडियो के एंड में मिलूंगी। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ English Pedagogy के कुछ Negative TAGWORDS डिस्कस करने वाली हूँ। TAGWORDS कुछ ऐसे स्पेशल शब्द होते हैं जो हमारी Pedagogy में जान डाल देते हैं और हर सब्जेक्ट की Pedagogy में कुछ पॉजिटिव TAGWORDS होते हैं, सकारात्मक टैग वर्ड, और कुछ Negative TAGWORDS होते हैं जो कि नकारात्मक TAGWORDS होते हैं। अब देखिए, आपको कोशिश क्या करनी है कि अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाए जिसमें ये Negative TAGWORDS आपको मिले तो आपको उन्हें इग्नोर करना है और जो सकारात्मक टैग वर्ड होंगे, जो पॉजिटिव टैग वर्ड होंगे, आपको उन्हें फोकस करना है। इससे पहले मैंने ऑलरेडी पॉजिटिव TAGWORDS पे वीडियो बनाई है, आप चाहें तो वो वीडियो भी देख सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और इन Negative TAGWORDS को डिटेल में डिस्कस करते हैं। पहला वर्ड जो हमें डिस्कस करना है वो है रोट लर्निंग स्लैश क्रैमिंग, यानी कि आपको कोशिश करनी है कि आपको अपने क्लासरूम के अंदर रोट लर्निंग नहीं करानी। ये सारे हम Negative TAGWORD डिस्कस कर रहे हैं। रोट लर्निंग में हम बेसिकली हम बच्चे को रट्टा मरवाते हैं, यानी कि कॉन्सेप्ट बच्चा समझ नहीं रहा यहाँ पे, बस उसे लर्न कर रहा है। हमें कोशिश करनी है कि जो स्टूडेंट है वो अंडरस्टैंडिंग के साथ चीज़ों को समझे, ना कि रोट लर्निंग या फिर क्रैमिंग करें। नेक्स्ट टैग वर्ड है जेंडर बायसनेस। ये हमें क्लासरूम में बिल्कुल अवॉइड करना है। जेंडर पक्षपात हमें नहीं करना। हमारे स्टूडेंट हमारे लिए बराबर हैं, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो। हमें कोशिश करनी है कि हमें सबको एनकरेज करना है और सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी देनी है ताकि बच्चे अच्छे तरीके से सीख पाएँ। और कहीं ना कहीं हम अगर इक्वल अपॉर्चुनिटी सारे बच्चों को देते हैं तो इससे बच्चों में कॉन्फिडेंस बढ़ता है। तो ऐसा क्वेश्चन जिसमें जेंडर बायसनेस या फिर जेंडर सेग्रीगेशन, यानी कि सबको अलग-अलग कर दो, गर्ल्स को अलग कर दो, बॉयज़ को अलग कर दो, ऐसी बातें बोली जाएं, हमें उस ऑप्शन को इग्नोर करना है। अब चलिए अगले टैग वर्ड की तरफ चलते हैं। अगला टैग वर्ड हमारे सामने है कंट्रोल क्लास विथ डिसिप्लिन। यहाँ पे विथ फुल डिसिप्लिन, यहाँ पे हमें बोल रखा है कि हम लोगों को क्लास को कंट्रोल करना है। हाँ, ये सही है कि आपके कंट्रोल में होनी चाहिए आपकी क्लास, पर फुल डिसिप्लिन के साथ ज़रूरी नहीं है। आप यहाँ पे लैंग्वेज पढ़ा रहे हो तो लैंग्वेज में कई बारी कम्युनिकेशन भी होता है आपके और आपके स्टूडेंट के बीच में, इनफैक्ट पीयर ग्रुप के बीच में भी कम्युनिकेशन होगा। इससे कई बारी क्या होगा कि क्लास में थोड़ा इनडिसिप्लिन क्रिएट होगा, बट ये एक हेल्दी इनडिसिप्लिन होता है। इसका मतलब ये नहीं कि आपको पूरी तरीके से कंट्रोल कर लेनी है क्लास और बस क्लास आपकी बात सुने। क्लास आपकी बात सुने बट कहीं ना कहीं वो लर्निंग भी करे।
अगला यहाँ पे टर्म लिखा हुआ है टीचर सेंटर अप्रोच। देखिए, ये माना गया है कि हमें क्लास के अंदर चाइल्ड सेंटर अप्रोच अपनानी चाहिए, क्योंकि हमें चाइल्ड को सेंटर में लेना है, ना कि टीचर को। यहाँ पे टीचर अपनी नॉलेज नहीं चेक कर रही कि मैं कितनी अच्छी टीचर हूँ। यहाँ पे बेसिकली ये चीज़ हो रहा है कि आपके लर्नर कितना बढ़िया लर्न कर पाएंगे और इसके लिए टीचर को क्या करना चाहिए, टीचर बच्चों को फैसिलिटेट करे, यानी कि टीचर बच्चों को बढ़ावा दे। यहाँ पे हमें बच्चों को सेंटर में रखना है और बच्चों पे ही फोकस करना है। तो कहीं ना कहीं ऐसा ऑप्शन जिसमें चाइल्ड सेंटर अप्रोच है, हमें उस ऑप्शन की तरफ जाना है, ना कि टीचर सेंटर अप्रोच की तरफ। अब चलिए अगला टैग वर्ड डिस्कस करते हैं। अगला टैग वर्ड आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमारे सामने नेक्स्ट टैग वर्ड है ओनली लेक्चर मेथड। देखिए, हमें डिफरेंट डिफरेंट मेथड को ऑप्ट करना है अपनी क्लास के अंदर, ताकि हमारी क्लासरूम डल और बोरिंग ना बने। यहाँ पे बोल रखा है बस आपको लेक्चर मेथड से पढ़ाना है। कई बार ये होता है कि जब हम लैंग्वेज पढ़ाते हैं तो हम लोग ये सोचते हैं कि इसमें कहाँ ही एक्टिविटी उतनी बनेगी। हमें एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग करानी है, लर्निंग बाय डूइंग मेथड से कराना है। हमारा एम ये नहीं है कि बच्चा ग्रामर के रूल लर्न कर ले या फिर चैप्टर की स्टोरी समझ में आ जाए, समरी लिख ले और बस क्वेश्चन आंसर कर ले। हमें लेक्चर मेथड को तो सबसे कम यूज़ करना है, जहाँ पे आपके डिफरेंट मेथड यूज़ हो सकते हैं, जैसे कम्युनिकेटिव मेथड, जहाँ पे हम कम्युनिकेशन के थ्रू बच्चों को पढ़ा सकते हैं। यानी कि यहाँ पे हम कम्युनिकेट करना बच्चे को सिखा रहे हैं, इससे बच्चे का इंटरेक्शन भी बढ़ेगा और बच्चा इंटरेस्ट भी ज़्यादा लेगा। अगला टर्म यहाँ पे लिखा है one skill at a time. यहाँ पे हमें पता है कि लैंग्वेज में चार डिफरेंट स्किल यूज़ की जाती है, एल एस आर डब्ल्यू। यहाँ पे हमें बता रखा है one skill at a time, यानी कि एक टाइम में आप एक ही स्किल यूज़ करो। ये आपको किसी भी बुक में या फिर किसी भी कॉन्सेप्ट में नहीं दिया जाएगा कि आपको एक स्किल को एक टाइम में यूज़ करना है। आप चारों स्किल को साथ में यूज़ करने की कोशिश करो, जिससे बच्चा चारों स्किल को इंटीग्रेट करना भी सीखेगा और कहीं ना कहीं चारों स्किल बच्चे की साथ में डेवलप होगी। अगर हम सिर्फ एक स्किल को एक टाइम में फोकस करते हैं तो ऐसा हो सकता है कि बाकी स्किल बच्चे के थोड़े वीक रह जाएं और उससे कहीं ना कहीं लैंग्वेज सीखने में उसे दिक्कत होगी। अगला टैग वर्ड है ट्रेडिशनल क्लासरूम। हमें कोशिश करनी है कि हमारी क्लासरूम एक ट्रेडिशनल क्लासरूम बन के ना रहे। ट्रेडिशनल क्लासरूम बेसिकली एक ऐसी क्लासरूम हुआ करती थी जिसमें मेन फोकस टीचर पे होता था, यानी कि यहाँ पे टीचर के पास पूरी अथॉरिटी है कि टीचर अपने अकॉर्डिंग पढ़ाएगा। पहले से ही लेसन प्लान जो होगा वो फिक्स होगा कि इस तरीके से हमें लेसन को बढ़ाना है और इस तरीके से क्लास में पढ़ाना है। हमें ट्रेडिशनल क्लासरूम नहीं बनाना, हमें एक डायनेमिक क्लास बनानी है जिसमें टीचर और स्टूडेंट के बीच में बहुत अच्छा इंटरेक्शन हो और एक हेल्दी कॉन्वर्सेशन हो, ताकि बच्चे अपने मन की बात टीचर के सामने रख सकें और बच्चों का कॉन्फिडेंस भी बढ़ता रहे कि हाँ, हमें टीचर अप्रिशिएट कर रही है।
अगला यहाँ पे आप टैग वर्ड देख सकते हो, more focus on text book. ये देखिए, जब हम लैंग्वेज Pedagogy की बात करते हैं, स्पेशली लैंग्वेज टीचिंग की बात करते हैं, तो हम लोगों को ये कम से कम ध्यान देना चाहिए कि हम सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट बुक पे फोकस करें, ऐसा नहीं करना हमें। टेक्स्ट बुक में जो बातें लिखी हैं वो तो हम क्लास के बीच में बच्चों को पढ़ा ही रहे हैं, हमें बच्चों को रियल लाइफ सिचुएशन से भी इंटरेक्ट कराना है। अब देखिए, बच्चा जो टेक्स्ट बुक में पढ़ रहा है वो कहाँ और कितने हद तक अपनी डेली लाइफ में यूज़ कर पाएगा, हमें इस चीज़ को भी फोकस करना है। हम अगर सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट बुक पे फोकस करेंगे तो उससे बच्चा जब क्लास चेंज होगी, बच्चे की टेक्स्ट बुक वहीं रह जाएगी और बच्चे की नॉलेज भी लिमिटेड रहेगी। तो हमें ये भी ध्यान देना है कि हमें टेक्स्ट बुक पे फोकस करना है, पर सारा फोकस टेक्स्ट बुक पे नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट Negative Tag Word है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कन्वर्जेंट या फिर क्लोज एंडेड थिंकिंग। मैंने जब आपको पॉजिटिव टैग वर्ड कराया था तब मैंने वहाँ पे डाइवर्जेंट थिंकिंग लिखा था, यानी कि बच्चा किसी प्रॉब्लम की मल्टीपल सॉल्यूशन सोच पा रहा है। और कन्वर्जेंट थिंकिंग इसका जस्ट अपोजिट होता है, जिसमें बच्चे की जो थॉट प्रोसेस है, जो थिंकिंग प्रोसेस है, वो एक पॉइंट पे आके लिमिट हो जाती है। हमें ये नहीं करना, हमें ये कोशिश करनी है कि बच्चा चाहे किसी भी सब्जेक्ट को समझे, बच्चा डाइवर्जेंट तरीके से थिंकिंग करे। और यहाँ पे क्लोज एंडेड थिंकिंग की बात की गई है कि बच्चे की थिंकिंग एक पॉइंट पे आके मतलब लिमिटेड हो जाएगी। हमें बच्चे की थिंकिंग ओपन एंडेड बनानी है कि बच्चा क्वेश्चन करता रहे, बच्चे के माइंड में डाउट क्रिएट हो, और डाउट हमेशा एक बच्चे की लर्निंग को बढ़ाता है। यानी कि अगर बच्चा कभी लर्निंग कर रहा है तभी उसके डाउट आएँगे। अगर क्लासरूम में आपके स्टूडेंट डाउट पूछ रहे हैं तो आप उसे पॉजिटिव ले लो, क्योंकि वही बच्चा डाउट पूछेगा जो बच्चा सीख रहा है। उस बच्चे के डाउट कहाँ से आएँगे जो बच्चा सीख ही नहीं रहा। अब चलिए नेक्स्ट टैग वर्ड की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट टैग वर्ड है हमारे सामने more focus on grammar rules, यानी कि यहाँ पे बता रखा है कि हमें ग्रामर रूल्स पे ज़्यादा फोकस करना है, ऐसा नहीं है। ग्रामर के रूल हमें बच्चों को सिखाने हैं, बट इसका एप्लीकेशन भी हमें बच्चों को सिखाना है, इसके यूजेस भी हमें बच्चों को सिखाने हैं। आप एक बात बताइए, आप बस क्लास में बच-, बच्चों को ग्रामर के रूल सिखा दोगे, बच्चा उन रूल को लर्न भी कर लेगा, बट वो रूल्स कब तक बच्चे को याद रहेंगे? जब तक बच्चा उसका एप्लीकेशन नहीं सीखेगा तब तक वो वेस्ट है। तो यहाँ पे हमें जो टैग वर्ड दे रखा है कि हमें ज़्यादा फोकस ग्रामर रूल पे करना है, हमें फोकस करना है, पर हमें ऐसा फोकस करना है कि बच्चा रूल के एप्लीकेशन के साथ रूल को समझे। हमें सिर्फ नाउन की डेफिनेशन नहीं लर्न करानी, हमें बेसिक कोर बताना है कि नाउन संज्ञा क्या होता है। अब चलिए नेक्स्ट टैग वर्ड की तरफ चलते हैं, जो कि है सेग्रीगेशन या फिर सेपरेट ग्रुप। देखिए, आपकी क्लास में बच्चे अलग-अलग लेवल के होते हैं, जैसे average, below average, above average. हमें क्लासरूम में बच्चे को सेग्रीगेट नहीं करना, यानी कि सेपरेट नहीं करना या फिर लेबल नहीं करना कि हाँ रेंज पे लाई करते हो। हमें इस चीज़ पे फोकस नहीं करना, हमें ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करनी है कि बच्चा एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट हो और जिन बच्चों को कोई लैंग्वेज या फिर किसी कंटेंट में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम है वो भी सबके साथ मिल के सीखें। इसके लिए हमें करना क्या चाहिए, हमें ऐसे ग्रुप क्रिएट करने चाहिए जिसमें हर लेवल के बच्चों को हम इंक्लूड करें। कुछ ऐसे स्टूडेंट जिन्हें पर्टिकुलर चीज़ों की नॉलेज थोड़ी ज़्यादा है, कुछ ऐसे स्टूडेंट जिन्हें एवरेज नॉलेज है, कुछ ऐसे स्टूडेंट जिन्हें बिलो एवरेज नॉलेज है। हमें उन बच्चों को ये नहीं बताना कि आप इस लेवल पे लाइक करते हो। हमें बेसिकली ऐसे ग्रुप क्रिएट करने हैं ताकि बच्चा एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करे। कई बार ये होता है कि बच्चे हमसे ज़्यादा अपने पीयर ग्रुप से ज़्यादा इंटरेक्ट कर पाते हैं और ऐसे केस में हमारी टीचिंग भी सक्सेसफुल होगी जब बच्चा एक दूसरे से सीखेगा। Basically learning by doing method से हमें सिखाना है। और ये सारे पॉइंट जो मैंने इस वीडियो के अंदर डिस्कस किए हैं ये सारे Negative Tag Word के पार्ट हैं जो बेसिकली अगर हमारे क्वेश्चन में हमें मिल जाए तो हमें इन्हें इग्नोर करना है। और आप लोगों ने अगर पॉजिटिव टैग वर्ड की वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ आप वो वीडियो भी ज़रूर देखें ताकि आपको इस टॉपिक में कॉन्फिडेंस आ जाए।
I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं डायरेक्ट आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.